दोस्तों, हमारे बीच प्रशांत शुक्ला सर जी हैं, जिन्होंने कुछ दिन पहले में बताया था कि जो बिहार में जो बिहार सरकार बहाली नहीं कर रही है उसके लिए हम contempt case कर सकते हैं। इसी को जानने के लिए आज हम उनके घर पे मौजूद हैं। आइए उनसे जानते हैं क्या कुछ हम इस केस में कर सकते हैं। सर कुछ बताइए हमें।
जैसा कि 2012 का जो जजमेंट है वो बहुत ही क्लियर था RTE ACT के कंप्लायंस को लेकर के। उस समय मैंने आपको बताया था कोर्ट ने चार डायरेक्शंस दिए थे और वो डायरेक्शंस पूरे देश भर में लागू थे और उस सारी ही स्टेट गवर्नमेंट्स को ये डायरेक्शन दिया गया था कि आप अगले छः महीने के अंदर अंदर ये चार बेसिक चीज़ें जो है वो कंप्लीट करिए RTE ACT की डिमांड के हिसाब से। सबसे पहला उन्होंने कहा था टॉयलेट फैसिलिटी होनी चाहिए, दूसरा उन्होंने कहा था ड्रिंकिंग वाटर फैसिलिटी होनी चाहिए, तीसरा उन्होंने कहा था रूम बच्चों के पढ़ाई के लिए होने चाहिए, प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह होना चाहिए, चौथा उन्होंने कहा था teaching and non teaching staff होना चाहिए। ये सारी ही चीज़ें कोर्ट ने एक मात्र छः महीने का टाइम दिया था। वो आज तक मुझे लगता है कि जहाँ तक मेरे पास इन्फॉर्मेशन है पूरे देश में कहीं भी इस आदेश का कंप्लायंस नहीं हो पाया है। तो जब जब कभी भी कोई भी स्टेट मशीनरी फेल होती है किसी भी अपने दायित्वों के निर्वहन में, ऐसी कंडीशन में कोर्ट ही एकमात्र सहारा बचता है जिसमें कि हम कोर्ट में जाके कह सकते हैं कि साहब स्टेट मशीनरी यहाँ फेल हो रही है, तो अब आपके फर्दर डायरेक्शंस की ज़रूरत है। और शायद वही मैंने आपको एडवाइस दिया था कि आपको आगे आना पड़ेगा उस जजमेंट के कंप्लायंस के लिए।
सर जैसे कि हम सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर करते हैं सर, तो क्या हमें इस केस में कितना परसेंट चांस है कि हम इसमें केस को जीत सकते हैं? बिहार सरकार में एक नोटिस जा सकता है बहाली को लेकर, सरकार पर दबाव बन सकता है सर?
देखिए, हम जो भी केस करते हैं आ, उसमें हम प्रयास पूरा यही करते हैं कि आ, नोटिस भी हो और आगे जो आदेश है सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है जो कि बिल्कुल ही क्लियर है और हमारे पास सारे प्रूफ हैं कि आज की डेट में कितने टीचर्स की कमी है, ये खुद सरकार का आंकड़ा है हमारे पास, तो कहीं ना कहीं कोर्ट को इस पे कॉग्निजेंस लेना चाहिए और अपना ही आदेश है चूँकि, तो उनको कंप्लायंस भी इसका करवाना चाहिए।
सर कहीं ना कहीं सर आप पूरे जजमेंट में सर थे और आपने देखा तो बिहार सरकार जो एफिडेविट था उसने खुद इस बात को एक्सेप्ट किया कि बिहार में लगभग दो लाख से ज़्यादा टीचर्स के पोस्ट अभी वैकेंट हैं, खाली हैं। तो ऐसे उन्होंने साफ साफ कहा था हमें इन पोस्ट को फिलअप करना है, इसलिए हमें थोड़ा रिलैक्सेशन दिया जाए। तो सर ऐसे में क्या सरकार इस बात को लेकर तैयार रहेगी इस कोर्ट के फैसले के, जब कोर्ट उसको ऑर्डर देती है तो सर?
कोर्ट का जो भी आदेश होगा उसको तो सरकार को कंप्लायंस करना ही पड़ेगा। और ये चूँकि ऑलरेडी इतना पुराना मामला है, कोर्ट आज के छः साल पहले ये बात कह चुकी है, तो ये तो अब तक इनको करके दे देना, करके एकदम रेडी हो रखना चाहिए था। उनके पास टीचिंग नॉन टीचिंग स्टाफ होना चाहिए था, प्रॉपर फैसिलिटी पानी की होनी चाहिए थी, क्लीनलीनेस होनी चाहिए थी, टॉयलेट फैसिलिटी होनी चाहिए थी, सेपरेट टॉयलेट होना चाहिए लड़कियों के लिए, लड़कों के लिए, साथ ही साथ इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह सब कंप्लीट होना था। लेकिन आप देखिए आज की डेट में बहुत बुरे हालात हैं, चाहे कहीं किसी देश के किसी भी हिस्से की आप बात कर लीजिए।
तो सर 10 मई सुप्रीम कोर्ट कहीं ना कहीं बंद हो रहा है तो सर सर इससे पहले क्या पहली हियरिंग हो पाएगी हमारी सुप्रीम कोर्ट के अंदर सर?
मैं पूरी कोशिश करूंगा, अगर मुझे तीन से चार दिन में सारे पेपर्स मिल गए तो मैं पूरी कोशिश करूंगा अगले दस मई के पहले इसकी एक बार सुनवाई करवाने की।
और सर मुझे प्लीज़ बताइए हमारे ऑडियंस को जितने बीटेट सीटेट पास अभ्यर्थी हैं बिहार के, हमें क्या कुछ कागजात आपको देने होंगे जिससे कि हमारा पक्ष बहुत मजबूत हो सुप्रीम कोर्ट के अंदर?
सबसे पहले आपको मुझे ये दिखाना पड़ेगा कि किस तरह से आज की डेट में टीचर्स की कमी है, इसके लिए ऑथेंटिक डेटा मेरे को चाहिए जो कि गवर्नमेंट के द्वारा इशू हो, पहली चीज़। दूसरा, आपको ये दिखाना पड़ेगा अगले फर्दर डायरेक्शंस को आ, किस तरह से उनका कंप्लायंस नहीं हो पा रहा है। उसके लिए हमारे पास एकमात्र वो है कि एक पर्टिकुलर एरिया को हम चुनें और उस एरिया के जो भी स्कूल्स हैं उनकी सारी फ़ोटो फोटोग्राफी हम लोग करवाएं और ओरिजिनल फ़ोटोग्राफ्स हम लोग कोर्ट में लगाएं कि ये एक पर्टिकुलर, अगर हम इस एरिया की बात करें, एक पर्टिकुलर एरिया की, वहाँ पे दस स्कूल्स हैं, दसों स्कूल्स का ये हाल है, तब हम कोर्ट को ये दिखा पाएंगे। साहब अब आप इमेजिन करिए कि क्या हालात होंगे पूरे बिहार के अगर हम एक एक पर्टिकुलर एरिया के सारे स्कूल्स की फ़ोटोज़ हमने आपके सामने लगा दी और सबकी हालात वर, वर्स्ट हैं, तो आप इमेजिन करिए कि क्या हालात हो गए। इस तरह हम प्रूव कर पाएंगे। सबसे पहला तो पेपर्स से हम प्रूव कर पाएंगे, जो डॉक्यूमेंट्स आप हमको देंगे टीचर्स की कितनी कमी है। फोटोग्राफ से हम लोग ये प्रूव कर पाएंगे कि किस तरह टॉयलेट फैसिलिटीज़ कैसी हैं वहाँ पे, वहाँ पे क्लासरूम्स कैसे हैं, वहाँ पे वाटर फैसिलिटी कैसी है, ये सब हम फोटोग्राफ से बता पाएंगे। तो इस तरह जब तक हम कोर्ट को नहीं दिखाएंगे कि आपके डायरेक्शंस का आज तक कंप्लायंस नहीं हो पाया है, तब तक हमारे केस में नोटिस होना मुश्किल है। और जैसे हम इसको कोर्ट को दिखाएंगे, मुझे पूरी उम्मीद है कोर्ट इस पर संज्ञान लेगा।
मतलब दोस्तों आपको कहीं ना कहीं बिहार के उन स्कूलों को चुनना है जहां पर बेसिक सुविधाएं नहीं पहुंच पा रही हैं, जैसे शौचालय है, स्कूल भवन है, हमें उनके फ़ोटोज़ ला के सर को देना है और सुप्रीम कोर्ट को ये दिखाना है कि ये हालात हैं आज के 21वीं सदी में बिहार के स्कूलों के, जिससे कि सरकार पे दबाव बनेगा कि आज से लगभग आठ नौ साल होने वाले हैं RTE ACT को लागू हुए, फिर भी बिहार में इसके जो हालात हैं बद से बदतर होते जा रहे हैं। और सर से मैं एक सवाल और पूछना चाहूँगा, सर जो हमारा इक्वल फे और इक्वल पे का जजमेंट सर वो कब तक आ सकता है? इसको लेकर बिहार में कई तरह की अफवाहें फैलाई जाती हैं, कोई भी एक पोस्ट लिख देता है कि 10 मई को, 11 अप्रैल को, जुलाई में। सर कुछ बताइए क्या गाइडलाइन सुप्रीम कोर्ट के अंदर है जजमेंट को लेकर?
देखिए, गाइडलाइंस कोई भी नहीं है, ये मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ, और इस पे केवल आदमी एक कयासी लगा सकता है, कोई भी निश्चित तौर पे ये नहीं कह सकता कि कोई भी जजमेंट कब आएगा। तो फिर से हम केवल एक अनुमान ही लगा सकते हैं, मैं भी कभी श्योर होकर के नहीं बोल सकता सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट कब आएगा। हाँ, परिस्थितियों के हिसाब से हम लोग अनुमान लगाते हैं शायद इन इन वजहों से अब जजमेंट आ सकता है या तब आ सकता है। तो लास्ट टाइम मैंने आपको बताया था दस मई तक शायद इसलिए आ जाए क्योंकि दो महीने कोर्ट बंद है, तो कोर्ट ये सोचे कि हम अपना फैसला निपटा लें और अगले दो महीने तक क्यों बच्चों को वेट करना पड़े।
एक ये भी एक एक ये कयास है, दूसरा ये हो सकता है कि हो सक, अगर फैसला नहीं आया तो कोर्ट ये भी सोच सकती है कि भाई अभी हमारे पास अब तक बहुत सारा काम था, छुट्टियों में हम जजमेंट लिखवा देंगे, तो हो सकता है जुलाई में भी आए। तो जुलाई फर्स्ट सेकेंड वीक में मेरे को चांसेस लग रहे हैं अगर नहीं आता तो, बट मेरे को पूरे पूरे अनुमान यही है कि मैक्सिमम तब तक आ जाना चाहिए, वो भी एक अनुमान है।
सर, सोशल मीडिया पे एक बात घूमती है कि छः महीने के अंदर हम कोर्ट में कोई केस मेंशन करवा सकते हैं जज के सामने, मतलब सीजीआई के सामने। तो सर ऐसा कोई प्रोविजंस है क्या गाइडलाइन सुप्रीम कोर्ट के अंदर जिसके अंदर हम छः महीने में कोई सा केस मेंशन करवा सकते हैं रिक्वेस्ट करके? सर बताइए इस बारे में।
नहीं, ऐसी कोई, ऐसे किसी प्रोविज़न की जानकारी मुझे नहीं है और ना ही किसी भी कोर्ट में कोई मैटर अगर पेंडिंग है और फैसला अगर अवेटेड है तो उसको सीजीआई के सामने अभी तक फ़िलहाल मैंने मेंशन होते हुए नहीं देखा है, जो मेरी लिमिटेड प्रैक्टिस और नॉलेज है उसके हिसाब से।
दोस्तों, कहीं ना कहीं जो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है वो 10 मई तक भी आ सकता है, हो सकता है समर वेकेशन के बाद भी आए, और इसको लेकर कोई सी गाइडलाइंस अभी तक नहीं बनी है जिसके बिहाफ पे कोई इसको मेंशन करवा पाए। जो बातें आप सोशल मीडिया पर पढ़ते हो, देखते हो, वो महज एक अफवाह होती है, इनसे बच के रहिए और जो कुछ न्यूज़ होगी आपको ऑथेंटिक दी जाएगी। और दोस्तों आई एम और सर से कुछ और बात करेंगे, और रिंकू मिश्रा सर अब सर से कुछ बात करेंगे।
सर जो फोटोग्राफ्स है वो स्पेशली हमें किस किस चीज़ पे जो है वो मेन फोकस करना है वो थोड़ा और बता देते ताकि जो हमारे साथी हैं वो फ़ोटो खींच के हमें जल्द से जल्द उपलब्ध करा पाते, क्योंकि अभी मैं तो दिल्ली में हूँ, तो अगर मैं बिहार जाता हूँ तो वो लेट हो जाएगा, फिर दस मई तक सुनवाई नहीं हो पाएगी। तो थोड़ा वो अगर क्लियर बता देते तो वो फ़ोटो उपलब्ध करवा देते मुझे।
चलिए, सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि आप पटना के आसपास के किसी एक जगह, एक ब्लॉक को आप चुनिए, उस पर्टिकुलर ब्लॉक में आप ये चिन्हित करिए कितने स्कूल्स हैं और उस स्कूल के चाहे वो अच्छी फ़ोटोज़ हैं या बुरी, जो भी हैं आप सामने रख दीजिए, ठीक है। उसमें आपको फोकस ये करना है कि उस विद्यालय का नाम आ जाए, ठीक है, और उसके साथ साथ वहाँ पे ड्रिंकिंग वाटर फैसिलिटी कैसी है उसकी जो अगर कोई फ़ोटो हो, टॉयलेट अगर यूजेबल है कि नहीं है, उसको बच्चे यूज़ कर पा रहे हैं कि नहीं, गंदा पड़ा है, उसमें सारी फैसिलिटीज़ हैं कि नहीं, उसकी एक फ़ोटो मिल जाए। यानी एक विद्यालय की अगर दो से तीन फ़ोटोज़ मिल जाएँ तो उसको एक पेज पे हम लोग लगा लेंगे और कोर्ट को ये दिखा पाएंगे, साहब देखिए ये हालात हैं, एक एक ब्लॉक में कितने स्कूल्स होंगे मुझे नहीं पता, मान लीजिए फॉर एग्जांपल अगर 20 स्कूल्स हैं तो 20 स्कूल चाहे वो सही हैं चाहे गलत हैं, हमें सारी ही फ़ोटोज़ सारे ही विद्यालयों की तीन तीन फ़ोटोज़, एक विद्यालय की तीन फ़ोटो लेकर के हमको एक एक पेज पे हर विद्यालय की हमको लगानी है। तभी हम कोर्ट को दिखा पाएंगे कि अगर एक पर्टिकुलर ब्लॉक जो कि पटना के एकदम करीब है, अगर उस उस ब्लॉक के ये हालात है, आज़ादी के इतने सालों बाद अगर शिक्षा पे ये शिक्षा की ये दशा है, तो जो डेवलपिंग कंट्रीज़ जो हम डेवलप होने की सोच रहे हैं, कैसे डेवलप हो, जो हो पाएंगे जब तक हमारे पास शिक्षा ही नहीं है, हमारे हम अपने बच्चों को शिक्षा तक नहीं दे पा रहे हैं और हम डेवलपमेंट की बात करते हैं, कैसे हमारा देश डेवलप होगा? तो सबसे पहले जो, और वो भी सबसे बड़ी बात, हम पटना के एकदम आसपास के क्षेत्र को इसीलिए हम चुनेंगे ताकि हम ये दिखा पाएँ कि जब पटना के अगल बगल का ये हाल है तो आप जो दूर जो छोटे छोटे जो ज़िले हैं उनकी तो आप आप कल्पना नहीं कर सकते क्या हालात होंगे वहाँ पे। तो ये मेरी एडवाइस है कि आप तीन तीन फ़ोटोज़ हर एक एक विद्यालय की आप निकालिए और उसको हम कोर्ट को दिखाएं।
तीन फ़ोटो जिसमें एक में तो विद्यालय का नाम हो और दूसरे के अंदर टॉयलेट फैसिलिटीज़ की हो, वो बॉयज़ और गर्ल्स की अलग अलग है तो उनकी क्या स्थिति है उसकी, और तीसरा ड्रिंकिंग वाटर की क्या व्यवस्था है।
बिल्कुल। और चौथा आपने मेरे को पेपर दे ही दिया है कि जिसमें आप ये दिखा रहे हैं आज की डेट में टीचर्स की कितनी शॉर्टेज है।
ओके। हाँ। ओके सर। और सर अगर ये अगर हम आपको एक दो दिन में उपलब्ध करवा देते हैं तो टेंथ में जो लास्ट वर्किंग डे है सुप्रीम कोर्ट का, उससे पहले बिहार सरकार को नोटिस जारी हो सकने की संभावना है?
मैं गारंटी कोई नहीं लूँगा, लेकिन हाँ मैं अपना बेस्ट एफर्ट करूँगा सो दैट हमारे जो दो महीने हैं वो सेव हो जाए, इस बीच में नोटिस सर्व हो जाए। तो मैं पूरी कोशिश करूँगा अगर आप मेरे को परसों तक प्रोवाइड करा देंगे तब ये, क्योंकि इस समय वर्कलोड सुप्रीम कोर्ट में बहुत ज़्यादा होता है जब कोर्ट बंद होने वाली होती है, तो फ्रेश केसेस की फाइलिंग बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, डबल के करीब हो जाती है। तो इस वजह से थोड़ा लिस्टिंग के लिए मैं गारंटी नहीं ले सकता, लेकिन हाँ मैं कोशिश पूरी करूँगा सुनवाई हो जाए।
सर पूछना चाहते हैं।
नहीं नहीं मेरा क्वेश्चन था कि यदि बीच में यदि सरकार चाहे बहाली स्टार्ट करना तो ये अवमानना से कोई इफेक्ट पड़ेगा कि नहीं?
बिल्कुल नहीं, अगर ये तो अवमानना तो सरकार के खिलाफ ही हो रही है, तो अगर सरकार खुद ही अगर कंप्लायंस करे तो आकर के बताए सुप्रीम कोर्ट को साहब हमने इतने इतने पदों को भर लिया, बहुत अच्छी बात है, ये तो अच्छी बात होगी, सरकार को करना चाहिए।
Thank thank you sir.
मतलब कि सर यहाँ पे अगर सुप्रीम कोर्ट जजमेंट पहले आ जाता है तो कहीं ना कहीं हमारी बहाली से कोई समस्या पैदा नहीं होगी, सरकार को बहाली जब मर्जी करनी होगी, इससे कोई इसका लेना देना नहीं होगा।
कोई कोई लेना देना नहीं है, उससे कोई लेना देना नहीं है।
मतलब मतलब हमारे इस केस से कोई लेना देना नहीं है सर।
नहीं, बिल्कुल नहीं।
और सर कहीं हम इस केस में बिल्कुल हंड्रेड परसेंट विक्ट्री हमें मिलेगी, जीत मिलेगी सर।
हम लोग चूँकि आपके लिए हमने इतना मेहनत किया है तो हम भी यही उम्मीद करेंगे, मेहनत हमने इसीलिए किया था, आप हम आपको जीत दिलाएं तो उम्मीद भी हम यही करेंगे।
दोस्तों प्रशांत शुक्ला सर जी थे जिनका नाम ही काफ़ी है, इन्होंने यूपी टीटी का मैटर पूरा देखा हुआ था, जिसका जजमेंट आपके सामने है कि वहाँ पे सिर्फ शिक्षा मित्र को छोड़ बाकी सभी टीटी पास को पूर्ण वेतनमान मिला था और ऐसी उम्मीद बिहार में भी लगाई जा रही है। दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि आपको अच्छी न्यूज़ मिले तो इसको जरूर देखिए और अफवाहों से बच कर रहिए, और जो चीज़ आपसे मांगी गई है अगर आपके पास उपलब्ध आपके गाँव के आसपास वो फोटोज़ वगैरह हैं तो आप व्हाट्सएप ग्रुप में जरूर सेंड कीजिए ताकि हम सर को कल परसों तक दे दे सकें। और इसको आप रिंकू मिश्रा सर के व्हाट्सएप पर जरूर सेंड कीजिए। तब तक हम आपको अगली अपडेट्स नेक्स्ट वीडियो में देंगे। तब तक के लिए बाय बाय।